और पाकिस्तान के क्वेटा से बड़ी खबर पाकिस्तान के क्वेटा में बड़ा बम धमाका हुआ है पुलिस लाइन को निशाना बनाया गया है आतंकियों को पालने वाले पाकिस्तान में आतंकी हमले अब रुकने का नाम नहीं ले रहे विशावर में हमले के बाद अब क्वेटा में बड़ा बम धमाका हुआ है आतंकियों ने इस बार भी पुलिस को अपना निशाना बनाया है ये धमाका पुलिस लाइन के पास किया गया है जिसमें पांच लोग घायल बताय जा रहे है गयलों को तुरंद अस्पताल में भरती भी करा दिया गया है ब्लास्ट क्वेटा के छावनी शेतर के मुसा चेकपॉइंट के पास हुआ है हमले के तुरंद बाद पुलिस ने इलाकी की घेराबंदी भी कर दी है आतंकी संगिठन पाकिस्तान में लगातार फुलिस कर्मियों को निशाना बना रहे है हाली में पेशावर के एक मजजित में दुपहर की नमाज के दौरान एक आतंकी ने खुद को उडा लिया था इस हमले में सौ से जादा लोगों की जान चली गई थी वहीं 200 से जादा लोग घायल बताए गए थे इस हमले की जिम्मेदारी तहरी के तालिबान पाकिस्तान ने ली थी टीटीपी ने पेशावर हमले के बाद एक फरवरी को एक और आतंकी हमले को अंजाम देने की कोशिश की थी लेकिन इस बार वो अपनी साजिश में नकाम हो गया था टीटीपी के आतंकीों ने पाकिस्तान के पंजाब प्रांत मिये मियावली के मकरवाल थाने पर हमला कर दिया था हलाकी पंजाब पुलिस की जवावी कारवाई के बाद सभी आतंगवादी मौके से भाग खड़े हुए था